तो अब तक The Last of Us के पांच एपिसोड आ चुके हैं और मैंने इसके तीन एपिसोड देखे हैं। वैसे बहुत ज़्यादा मेरा दिल किया था इसके फर्स्ट एपिसोड देखने के बाद मैं तुरंत इसके लिए एक वीडियो बनाऊं, क्योंकि रहा नहीं जा रहा था, फिर देखे बिना भी रहा नहीं जा रहा था। तो मैंने सोचा यार पहले दो एपिसोड और देख लेता हूं। वैसे सोचा था एक देखूं, फिर उसके बाद ऐसा दिल किया कि एक और देखूं। लगातार इसके तीन एपिसोड मैंने देख लिए और इसकी जो लेंथ है वो तकरीबन कभी किसी एपिसोड की एक घंटे बीस मिनट के आसपास है, किसी की एक घंटे भी नहीं है, किसी की फिर एक घंटे से भी ऊपर जाती है। तो ये वेरी कर रहा है, मतलब काफ़ी बढ़िया है आपका टाइम पास करने के लिए, या फिर कहीं आपका इंटरेस्ट बहुत अच्छा इसके अंदर बन जाएगा। वैसे जिसको नहीं पता है, The Last of Us एक गेम भी है, मतलब ये पहले एक गेम थी, इसके ऊपर एक ये मूवी या फिर एक सीरीज बन रही है। PS4 के ऊपर, PS5 के ऊपर ऑलरेडी इस गेम को खेला जाता है, बहुत ज़्यादा पसंद इस गेम को किया जाता है, बहुत बढ़िया ये गेम बताई गई। मैंने कभी नहीं खेली है, हाँ मैंने इसका गेम प्ले यूट्यूब पर देखा हुआ है। खासकर जब इसका फर्स्ट एपिसोड मैंने देख लिया था, फिर मुझे लगा कि यार इसके गेम प्ले भी, मैंने नाम सुना हुआ था The Last of Us का जो गेम आती भी है, फिर जब इसका फर्स्ट एपिसोड देखा तो सोचा क्यों ना इसकी गेम प्ले को देखा जाए यूट्यूब के ऊपर कि क्या ये सेम कहानी हमें वेब सीरीज के अंदर दिखा रहे हैं या फिर जो गेम है वो अलग है। तो भाई साहब मैंने थोड़ा बहुत गेम प्ले देखा तो उसमें पता चला कि जो कहानी है वो सेम ही है। थोड़ा बहुत देखने की बात कर रहा हूँ, लास्ट का मैंने मुझे नहीं पता ना मुझे इस गेम की एंडिंग पता है, लेकिन हाँ वास्तव में मुझे ये सीरीज काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। ऐसा बहुत कम होता है कि कोई मूवी या सीरीज जो है किसी गेम के ऊपर बनी होती है वो पसंद आ जाए। फॉर एग्जांपल मॉर्टल कॉम्बैट का मैं उदाहरण लूँ, या भी हाल ही में मैंने टेकन एक सीरीज देखी है, वो एनिमेटेड सीरीज देखी है। भले कोई भी वो एनिमेटेड सीरीज बना लो या लाइव एक्शन सीरीज बना लो या मूवी बना लो, तो बहुत कम ऐसा होता है कि हमें वो पसंद आए। या मैंने जो एक पिछली वीडियो में बात बोली थी कि उसमें फोकस बहुत कम होता है करेक्टर डेवलपमेंट के ऊपर, हमें इमोशनली कनेक्ट करने के ऊपर, तो उसमें वो नहीं होता। बस उन्होंने एक गेम के ऊपर मूवी या सीरीज बना दी, बस सामने रख दी, अब ऑडियंस उसे कनेक्ट हो ही नहीं पा रही है। लेकिन The Last of Us की बात कुछ अलग है। जब आप इस सीरीज को देखना शुरू करेंगे तो एक अलग ही इंपैक्ट ये आपके ऊपर डालेगी। मतलब आप फर्स्ट एपिसोड देखिए, अब ये सेम कॉन्सेप्ट है, आप सोचेंगे यार ये भी ज़ॉम्बी के ऊपर है, और जो और बाकी मूवीज या सीरीज आ चुकी हैं द वॉकिंग डेड जिसके बारे में बात करूं तो उससे ये कैसे डिफरेंट हो सकती है, या all of us are dead जो कोरियन एक वेब सीरीज आई थी ज़ॉम्बी के ऊपर, उससे ये अलग कैसे हो सकती है, या फिर जो मूवी आई थी बुसान, ट्रेन टू बुसान ऐसे कुछ करके थी, तो ये उससे कैसे अलग हो सकती है। तो इन सब सवालों के जवाब तो आपको मिलेंगे जब आप इसका फर्स्ट एपिसोड ही देख लोगे। मतलब इतना ग्रिपिंग एपिसोड है, इतना मतलब आप इंगेज हो जाएंगे उस एपिसोड में, एक पल के लिए भी आप अपनी पलकें झुक मतलब झपकने का भी मन नहीं करेगा यार कुछ मिस ना हो जाए। करेक्टर डेवलपमेंट इस सीरीज के अंदर बहुत बढ़िया है और कहानी को बहुत अच्छे से डेवलप किया गया है। वीएफएक्स काफी बढ़िया हैं, जैसे इसके अंदर सीन हमें आते हैं या फिर डायलॉग इसके अंदर हमें सुनाई देते हैं, वो बहुत ज्यादा बढ़िया आप लोगों को लगेंगे।
जो इसके अंदर ज़ॉम्बी है, वैसे मैं इनको ज़ॉम्बी कहूँ या ना कहूँ ऐसे समझ नहीं आ रहा, क्योंकि ये थोड़े अलग टाइप के हैं, थोड़े क्या बहुत अलग टाइप के, इसका कॉन्सेप्ट भी बहुत अलग है। वो अलग चीज़ है कि जो एक जो थीम होती है ज़ॉम्बी की, भैया एक ज़ॉम्बी किसी स्वस्थ इंसान को काट लेगा तो उसके अंदर भी वो वायरस जो है वो फैल जाएगा, लेकिन इसके अंदर वायरस नहीं, कुछ और ही यूज़ किया गया। और इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया जाता है थर्ड एपिसोड के अंदर कि भाई साहब ये चीज़ें शुरू कहाँ से हुई हैं। अब वो सब चीज़ें हम सुनते हैं तो थोड़ा बहुत कन्विंस हमें कर दिया जाता है कि हाँ यार ऐसा भी कुछ हो सकता है। और वाकई में मतलब वो जब चीज़ मैंने देखी और सुनी, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि हाँ इस इस जो सीरीज़ है इसके साथ बहुत अच्छे से कनेक्ट हो पा रहे हैं। और एक जो थर्ड एपिसोड है उसके अंदर, थर्ड या सेकंड सेकंड एपिसोड है शायद, उसमें जिस तरीके का एक सीन आता है ना यार, वो इतना हॉरिफाइंग होता है, उसमें इतना डर लगता है, मतलब एक पल ऐसा था कि सांसें रुक जाएंगी, इतना बढ़िया तरीके से उसे बनाया गया, मुझे बहुत ज़्यादा वो पसंद आया। अब देखो कुछ लोग इसको कंपेयर करना शुरू कर देंगे ऑल ऑफ अस डेड या फिर द वॉकिंग डेड सीरीज से कि यार उसमें भी यही था, इसमें भी सेम यही है, इसमें क्या अलग देखने को मिलेगा। तो जैसा मैंने कहा यार एक बार इसका फर्स्ट एपिसोड देखना, वो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। और रही बात ऑल ऑफ अस डेड की या फिर बाकी वेब सीरीज की जो भी ज़ॉम्बीज की थीम के ऊपर आधारित है, देखो उनके अपना एक टेस्ट है, मतलब उनका अपना एक स्वाद है, तो आप उनको अलग अलग जगह रहने दीजिए। The last of us एक अलग वेब सीरीज़ है, इसको आप अलग तरीके से एंजॉय करने वाले हो और डेफिनेटली आप इसको बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। जब इस सीरीज़ के तीन एपिसोड मैंने देखे तो मेरा मन किया कि यार गेम क्यों ना इसके ऊपर जो गेम है वो खेली जाए, वो कितनी बढ़िया होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा पॉपुलर गेम बताई गई है। बट उसमें भी एक दिक्कत थी, मेरे पास गेम नहीं है ना। एक जो चीज़ मुझे इस सीरीज़ की काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी शुरुआत से ही कि भाई इसमें एक चीज़ जो हमें बता दिया जाता है कि हाँ इस सीरीज़ की शुरुआत में जैसे चीज़ें ख़राब हो रही हैं, कहीं ना कहीं ये चीज़ें जाके ठीक ज़रूर होंगी, यानी एक इलाज ज़रूर होगा। अब मैं सारी चीज़ें आपके सामने रिवील नहीं करना चाहता, फिर वो आपके सामने स्पॉइलर आ जाएंगे, आपका इंटरेस्ट खराब हो जाएगा और मुझे गालियाँ पड़नी स्टार्ट हो जाएंगी। और जो भी ज़ॉम्बी वाला करेक्टर, आप उसका वीएफएक्स देखिए, वो वास्तव में आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। और जिस तरीके से वो कनेक्ट हैं एक दूसरे से, मतलब फिर से मेरा मेरी इच्छा करेगी कि मैं आप लोगों को वो चीज़ें बताऊँ, बट नहीं, वो सब चीज़ें एक बार थोड़ा सा साइड में रखते हैं, फिर कभी जब ये सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी अलग से हम इसके ऊपर बात करेंगे। और मेरा सच में बहुत ज़्यादा दिल है उसके ऊपर अलग से बात करने को। तो देखो यार मुझे तो अब तक ओवरऑल तीन एपिसोड बहुत ज़्यादा पसंद आ रहे हैं और अभी भी रहा नहीं जा रहा जैसे तैसे इस वीडियो को ख़त्म करूँ और इसके बाकी बचे दो एपिसोड और देखने जाऊँ। तो अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ नहीं देखी तो एक बार इसका फर्स्ट एपिसोड, मैं बार बार कह रहा हूँ, एक बार ज़रूर ट्राई करना, बच्चों के लिए तो नहीं है, डेफिनेटली नहीं है, तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। और अगर किसी ने देख लिया है, कितने भी एपिसोड देख लिए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड या पांचों के पांचों ही देख लिए हैं, तो कमेंट सेक्शन ओपन है, उसमें कमेंट कर देना कि आप लोगों को कैसे लगी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं और जल्दी मिलेंगे जब इस सीरीज़ के सारे एपिसोड आ चुके हैं या सीजन वन तो खत्म हो चुका होगा। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।